Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह अर्थशास्त्र में जो हम व्यष्टि अर्थशास्त्र देख रहे हैं यानी Micro Economics, उसका चैप्टर नंबर तीन उत्पादन तथा लागत, इस महत्वपूर्ण चैप्टर का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं और वो है sadhan ke pratifal ka niyam, जिसे आप अंग्रेजी में कहते हैं law of variable proportions. इसका मतलब यह होता है कि आप कैसे जो परिवर्तनशील साधन है उसको बदलते हैं और उसका उत्पादन पर प्रभाव पड़ता है। बेहद खास और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, तो आज इस टॉपिक को भी समझेंगे और इसके ग्राफ के माध्यम से इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका समझेंगे। पर इससे पहले कि मैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करूं, एक बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि magnet brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा हिंदी माध्यम में लेते हैं। यहां एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपको किसी पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप निःशुल्क रूप से अपनी तैयारी कर सकते हैं और UP board, Bihar board, Madhya Pradesh board, किसी भी बोर्ड या एनसीईआरटी पैटर्न पर जो भी पढ़ाई है वो बिल्कुल आपको यहां निःशुल्क दे दी जाएगी। तो इसी इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ आइए स्टार्ट करते हैं ये बेहद खास टॉपिक, जिसका मतलब है sadhan ke pratifal ka niyam या law of variable proportions. अब देखिए, मैंने आपको शुरू में ही ये चीज इंगित किया था, पहले पहले ही चैप्टर के पहले के टॉपिक्स में किया था कि भैया जो ये उत्पादन के साधन है, इसके पहले हमने उत्पादन के साधन वाला पॉइंट किया है, उसको आप जरूर देख लीजिएगा। जो ये उत्पादन के साधन हैं यानी जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, ये दो तरीके के होते हैं। एक होता है स्थिर, ठीक, और एक होता है परिवर्तनशील। परिवर्तनशील यानी, और ये डिपेंड करता है किस पर? डिपेंड करता है समयावधि पर, यानी जिसको आप टाइम पीरियड कहते हैं। और समयावधि भी दो होते हैं, एक अल्पकाल जिसको आप शॉर्ट रन बोलते हैं और एक दीर्घकाल जिसको आप लॉन्ग रन बोलते हैं। ये दो चीजें हमने देखी थी। अब जो अल्पकाल है वहां पर स्थिर और परिवर्तनशील दोनों साधन होते हैं। स्थिर साधन क्या है? जो बदले न जा सकें, जो फिक्स हैं, चाहे एक यूनिट का प्रोडक्शन हो या दस यूनिट का प्रोडक्शन हो, उसमें कोई अंतर नहीं आता है। एक एकड़ जमीन है तो एक एकड़ जमीन रहेगी। परिवर्तनशील साधन क्या है? जो उत्पादन की इकाई के साथ चेंज होते रहते हैं। तो ये दो तरह के साधन हैं। तो अल्पकाल में ये वन और टू दोनों साधन होते हैं, ठीक है, और दीर्घकाल में क्या है? केवल टू रहता है, यानी केवल परिवर्तनशील साधन होता है, क्योंकि यहां पर इतना ज्यादा समय होता है कि आप सभी साधनों को वहां पर बदल सकते हैं, कोई साधन स्थिर नहीं है। तो दीर्घकाल की तो हम बात नहीं करेंगे। सबसे पहले जो हमने टॉपिक शुरू किया है sadhan ke pratifal ka niyam, यह लागू होता है अल्पकाल में। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए, लागू होता है अल्पकाल में, इसका मतलब यह है कि वहां पर उत्पादन के कुछ स्थिर साधन रहेंगे और कुछ परिवर्तनशील साधन रहेंगे। There will be fix factors as well as the variable factors, कोई एक फैक्टर केवल नहीं रहेगा। आगे बात समझ में? तो दोनों के दोनों यहां फैक्टर्स रहते हैं। और अब होता क्या है कि हम ये देखते हैं कि जब हम कुछ स्थिर साधन लगा रहे हैं उसके साथ जब हम परिवर्तनशील साधनों की मात्रा को घटा रहे हैं या बढ़ा रहे हैं तो उत्पादन में क्या असर पड़ रहा है। खास करके यहां पर देखा जाता है सीमांत उत्पादन को। किसको देखा जाता है? सीमांत उत्पादन को। देखा तो कुल उत्पादन को ही जाता है, लेकिन उसको जज किया जाता है सीमांत उत्पादन से। सीमांत उत्पादन का मतलब क्या है कि कुल उत्पादन में कितना चेंज हो रहा है। जैसे मान लीजिए मैंने एक लेबर लगाया, दस उत्पादन था, दो लेबर लगाया तेरह हो गया, तीन लगाया अठारह हो गया, मतलब दस से तेरह तीन का बढ़ोतरी हुई, यहां छह की बढ़ोतरी हुई। इस तरह से उत्पादन, ये सीमांत उत्पादन बढ़ रहा है, यानी कुल उत्पादन के बढ़ने की दर क्या है दिखाई पड़ रही है। तो जो आ, sadhan ke pratifal ka niyam है, इस माध्यम से हम तीन अवस्थाओं को निकालते हैं और उन्हीं तीन अवस्थाओं से प्रतिफल का नियम बताने का प्रयास करते हैं। ठीक बात है, देखेंगे अभी वो कौन सी अवस्थाएं हैं, पहले थोड़ा सा इसका आशय समझते हैं। अब देखिए, किसी भी वस्तु का उत्पादन करने के लिए उत्पादन के विभिन्न साधन जैसे भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस की आवश्यकता होती है। प्रीवियस टॉपिक में हमने देख लिया है, ये वो चीजें हैं जिसकी सहायता से हम क्या करते हैं, उत्पादन करते हैं। प्रत्येक उत्पादक का उद्देश्य न्यूनतम लागत पर अधिकतम उत्पादन करना होता है, यानी कम से कम लागत लगाकर ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करना चाहता है। उत्पादन बढ़ाने के लिए उन्हें उत्पादन के विभिन्न साधनों में वृद्धि करनी पड़ती है, किंतु अल्पकाल में उत्पादन के कुछ साधन स्थिर और सीमित होते हैं और कुछ परिवर्तनशील होते हैं। तो जो छोटा टाइम पीरियड होता है उसमें कुछ साधन फिक्स होते हैं, कुछ वेरिएबल होते हैं। ये बात बिल्कुल सही है। तो ये एक आपने, मैंने आपसे पहले अभी इस, इस बात की चर्चा की है, यानी लॉन्ग रन में कुछ स्थिर साधन होंगे, कुछ परिवर्तनशील साधन होंगे। इसलिए अल्पकाल में एक फर्म इस बात पर विशेष ध्यान देती है कि स्थिर साधनों के समूह के साथ साथ जब परिवर्तनशील साधनों की मात्रा बढ़ाई जाती है तो वस्तु के उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। That is the main thing. देखिए, हम जो पूरा अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं या जो ये उत्पादन के नियम देख रहे हैं, परिवर्तनशील साधनों का नियम देख रहे हैं, आखिर क्यों देख रहे हैं? जैसे हमने उपयोग उपभोक्ता का सिद्धांत देखा था शुरुआती चैप्टर्स में, चैप्टर नंबर दो में देखा था। वहां मेन कौन था? वहां मेन था उपभोक्ता। वहां हम कंज्यूमर बिहेवियर देख रहे थे कि आखिर एक उपभोक्ता का संतुलन कब होगा, एक उपभोक्ता को अधिक से अधिक संतुष्टि कैसे प्राप्त होगी, एक उपभोक्ता के लिए फायदे का सौदा क्या होगा। अब हम देख रहे हैं उत्पादन, तो यहां बात हो रही है किसकी? उत्पादक की, जो प्रोड्यूसर है। तो ये जो नियम कानून आप पढ़ रहे हैं, इन नियम कानूनों से उत्पादक को निर्णय लेने में सहायता मिलती है। जब वो sadhan ke pratifal ka niyam निकालता है तो वो ये देखता है कि जब मैं स्थिर साधनों के साथ साथ कुछ परिवर्तनशील साधने लगा रहा हूं या घटा रहा हूं, बढ़ा रहा हूं, तो उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल से बताया, लेट सपोज कि यहां पर वो क्या करेगा, सारे साधन तो बदल नहीं सकता, तो मान लीजिए यहां पर एक स्थिर साधन है भूमि, ठीक बात, भूमि एक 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 एक, मान लीजिए एक हेक्टेयर भूमि है, उसको बदल तो सकता नहीं। यहां उसने लगा दिया श्रम या लेबर, तो एक लगाया, दो लगाया, तीन लगाया, चार लगाया, ये इसको बढ़ा सकता है। तो इसका जो टोटल प्रोडक्शन या कुल उत्पादन होगा, मान लीजिए दस, तेरह, अठारह, छब्बीस, ऐसा हो गया। अब वो क्या देख रहा है, वो देख रहा है कि जैसे ही मैंने भूमि के साथ साथ श्रम की इकाइयों को बढ़ाया है तो कुल उत्पादन बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। यहां वो सीमांत उत्पादन निकालेगा, वो देखेगा कि भाई कितने का चेंज आ रहा है। तो ये तो मान लीजिए इसको अगर हम डैश भी कर दें तो या यहां पर तो पहले यूनिट पे तो जीरो रही होगी, तो ये जीरो से दस हुई है। अब यहां पर वो देखेगा कि तीन की बढ़ोतरी आई, फिर छह की आई, है ना। इसको अगर आप डैश कर दें, तीन की आई, छह की आई, इसके बाद वो सीधे आठ की हो गई, यानी वो देख रहा है कि सीमांत उत्पादन में वृद्धि हो रही है। फिर उसने क्या किया, एक और भूमि बढ़ाई, एक और भूमि बढ़ाई, पांच यूनिट, छह यूनिट, ठीक। अब ये क्या हो गया, ये हो जाएगा लेट सपोज उनतीस और फिर ये हो जाएगा इकतीस। अब यहां क्या हो गया, छब्बीस से उनतीस, केवल तीन बढ़ा, केवल दो बढ़ा। अब क्या केस हो गया, फिर वो देखने लगा कि यार उत्पादन तो मेरा बढ़ रहा है, लेकिन इसके बाद अब ये घटना शुरू हो गया, सीमांत उत्पादन घटना शुरू हो गया। फिर एक और भूमि बढ़ाएगा, एक और लेबर बढ़ाएगा, अब देखेगा ये इकतीस का इकतीस ही रह गया, अब सीमांत उत्पादन मेरा शून्य हो गया। अब मैं लेबर बढ़ा भी रहा हूं तो शायद मशीन पर उसकी यूज नहीं हो पा रहा है, ये तो घट रहा है। फिर वो लास्ट चांस लेगा एक और, ये आठ लेबर लगाएगा और ये तीस हो जाएगा या अट्ठाईस, उनतीस हो जाएगा, और यहां पर वो देखेगा कि अरे ये तो माइनस वन में चला गया। देख रहे हैं, अब उत्पादक क्या करेगा, सोच के देखिए। उत्पादक ये करेगा, वो ये देखेगा कि भैया एक चीज तो मुझे दिखाई पड़ रही है कि यार यहां से यहां तक की एक कंडीशन है, फिर यहां से यहां तक की एक कंडीशन है, ठीक है, यहां से यहां तक की एक कंडीशन है और एक ये कंडीशन है। वो तीन तरह के कंडीशन देख रहा है। क्या देख रहा है कि शुरुआत में जब वो भूमि के साथ श्रम को बढ़ा रहा है तो कुल उत्पादन तेजी से बढ़ रहा है, ये बढ़ने का जो गैप है वो बढ़ रहा है। यहां वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, पहले से कम गैप में बढ़ रहा है, फिर आके जीरो हो गया और यहां तो माइनस में ही जा रहा है। यही होती हैं तीन अवस्थाएं, इसकी चर्चा अभी मैं करूंगा आपसे। ये फर्स्ट स्टेज है, ये सेकंड स्टेज है और ये थर्ड स्टेज है। अब एक उत्पादक को सर्वश्रेष्ठ कौन सी अवस्था होगी ये सोच के बताइए, अभी मैं इस पर आऊंगा। कौन सी अवस्था होगी जहां उत्पादक प्रोडक्शन उसके बाद रोक देगा, इसकी चर्चा अभी हम करेंगे। तो अब होता क्या है कि यहां इसमें यह देखा जाता है कि जब आप परिवर्तनशील साधनों को बढ़ा रहे हैं तो बाद में फिर क्या प्रभाव पड़ रहा है उत्पादन पे। अर्थशास्त्र में इसका अध्ययन परिवर्तनशील अनुपातों के नियम या law of variable proportion के अंतर्गत किया जाता है। तो जो ये पूरा निर्णय लेने की प्रक्रिया होती है जिसमें यह देखा जाता है कि परिवर्तनशील साधनों का वास्तव में क्या असर पड़ रहा है, क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसको कहा जाता है परिवर्तनशील अनुपातों का नियम, या इसे ही साधन का प्रतिफल कहा जाता है, यानी return to return to factor इसको कहा जाता है ना, साधन का प्रतिफल का नाम इसे दिया जाता है।
अब अगर परिवर्तनशील अनुपातों के नियम की बात करें तो परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के अनुसार ध्यान से देखिएगा, अल्पकाल में अन्य बातें समान रहने पर जैसे जैसे परिवर्तनशील साधनों की मात्रा बढ़ाई जाती है, वस्तु का उत्पादन अर्थात परिवर्तनशील साधन का प्रतिफल प्रारंभ में परिवर्तनशील साधनों की मात्रा में की गई अनुपातिक वृद्धि की तुलना में अधिक होता है। अभी अभी समझा रहा हूं। बाद में समान अनुपात में बढ़ता है और अंत में साधन में की गई अनुपातिक वृद्धि की तुलना में कम अनुपात में बढ़ता है। इसका क्या मतलब है, ध्यान से समझिए। एक है उत्पादन के साधन जिसको आप एफ मान लीजिए, फैक्टर, एक है उत्पादन यानी प्रोडक्शन। अब तीन कंडीशन बता रहा है। कंडीशन यह है कि शुरू में आपको यह लगेगा कि आप जितना परसेंट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन बढ़ाएंगे उससे ज्यादा प्रोडक्शन बढ़ेगा, मतलब उससे ज्यादा परसेंट में प्रोडक्शन बढ़ेगा। अगर आप उत्पादन के साधनों का प्रतिशत देखें या अनुपात देखें और उत्पादन का अनुपात देखें तो एक ऐसी स्थिति होगी कि जितने अनुपात में आप लेबर बढ़ाएंगे उससे ज्यादा अनुपात में उत्पादन बढ़ेगा, एक अवस्था ये होगी। फिर ये होगा कि जितना परसेंट आप उत्पादन के साधन बनाएंगे उतना ही परसेंट उत्पादन बढ़ेगा, एक ये होगा। और तीसरा ये होगा कि जितना परसेंट आप उत्पादन के साधन बढ़ाएंगे उससे कम उत्पादन में वृद्धि होगी। तो ये तीन तरह की अवस्थाएं आपको दिखाई पड़ेंगी। खैर हम सीमांत उत्पादन के हिसाब से निकाल के आपको अधिक बताएंगे। तो ये कंडीशन रहती है। इसमें ये देखा जाता है कि शुरू में आप जितना प्रतिशत उत्पादन के साधन बनाते हैं उससे अधिक अनुपात में उत्पादन बढ़ता है, फिर आप जितना उत्पादन बढ़ाते हैं उसके बराबर अनुपात में उत्पादन बढ़ता है, फिर आप अगर कम उत्पादन बढ़ाते हैं तो उससे कम अनुपात में उत्पादन बढ़ता है। प्रोफेसर बेनहम के शब्दों में उत्पादन के साधनों के संयोग से जैसे जैसे एक साधन के अनुपात में वृद्धि की जाती है वैसे वैसे एक बिंदु के बाद उस साधन का पहले सीमांत उत्पादन और बाद में औसत उत्पादन घटता जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो आप जैसे जैसे साधन के अनुपात में वृद्धि करते हैं वैसे वैसे उस साधन में पहले सीमांत उत्पादन बढ़ता है और फिर औसत उत्पादन उसका घटता चला जाता है। अभी मैं आपको उसको टेबल से दिखाने का प्रयास करता हूं। अब आते हैं उन अवस्थाओं की तरफ जो मैंने आपको यहां दिखाया है। ये तीन अवस्थाएं मैंने आपको दिखाई है यहां पर, ठीक है। अब इन अवस्थाओं की चर्चा कर रहे हैं। देखिए, पहली अवस्था तब प्रारंभ, अभी मैं ग्राफ से भी समझाऊंगा डिटेल में, डोंट वरी। पहली अवस्था तब आरंभ होती है जब परिवर्तनशील साधन की पहली इकाई लगाई जाती है और इसका अंत तब तक होता है जब परिवर्तनशील साधन का औसत उत्पादन अधिकतम होता है। इसे बढ़ते प्रतिफल की अवस्था कहते हैं। यानी परिवर्तनशील साधन लगाए जाने के बाद उत्पादन कितने डिफरेंस से बढ़ रहा है वो जहां तक अधिकतम रहेगा उसे पहली पहला स्टेज कहेंगे। यानी ये लगाया गया आपका पूंजी और यहां अधिकतम क्या है, अधिकतम यहां पर आपको दिखाई पड़ रही है सीमांत उत्पादन, यानी सबसे तेजी से यहां तक बढ़ा है, तो ये फर्स्ट स्टेज है। ये ऐसा स्टेज है जिसमें आप उत्पादन का साधन जितना लगाते हैं उससे तेजी से उत्पादन बढ़ता है, उसकी तुलना में उससे तेजी से उत्पादन बढ़ता है, इसको फर्स्ट स्टेज कहते हैं। आगे मैं अभी आपको ग्राफ से वो तीनों स्टेज समझाऊंगा, बिल्कुल चिंता मत करिएगा।
दूसरी अवस्था क्या होती है? दूसरी अवस्था वहाँ से शुरू होती है जहाँ पर कि पहली अवस्था समाप्त होती है। वह अवस्था वहाँ पर समाप्त होती है जहाँ पर सीमांत उत्पादन शून्य के बराबर है और कुल उत्पादन अधिकतम होता है। देख लीजिए, सीमांत उत्पादन ज़ीरो है और कुल उत्पादन मैक्सिमम इकतीस यहीं तक आई है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की क्या है? दूसरी अवस्था है। ठीक, पहली अवस्था क्या है? जब वो उत्पादन के परिवर्तनशील साधन बढ़ा रहा है तो सीमांत उत्पादन जहाँ तक अधिकतम होगा वहाँ तक माना जाएगा। ठीक, <coughs> सॉरी, और सेकेंड स्टेज का है जहाँ से ये अधिकतम के बाद और ज़ीरो तक सीमांत उत्पादन आए और जहाँ कुल उत्पादन अधिकतम तक आए, वो दूसरी अवस्था है। ठीक है, इस अवस्था में परिवर्तनशील साधनों का औसत उत्पादन सीमांत उत्पादन से अधिक होता है, इसे घटते प्रतिफल की अवस्था कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ और सीमांत औसत उत्पादन सीमांत उत्पादन से अधिक रहता है और इसे घटते घटते प्रतिफल का नियम कहते हैं। कुल मिला जुला कर सीमांत उत्पादन कम है। और ये ध्यान रखिए, टोटल औसत उत्पादन की बात नहीं हो रही है, परिवर्तनशील साधनों का जो एवरेज प्रोडक्शन है उसकी बात हो रही है। ठीक है, तो इसे ये सेकेंड स्टेज जो है, ये बढ़, पहला स्टेज जो है ये बढ़ते प्रतिफल का नियम है। ये जो पहला स्टेज है इसको कहते हैं बढ़ते प्रतिफल का नियम। क्या कहते हैं? बढ़ते प्रतिफल का नियम। अभी मैं एक और टेबल आपको दूँगा, ये तो मैंने रॉ टेबल बना दिया है। ठीक है, एक टेबल आपके सामने और आने वाला है। ये है बढ़ते प्रतिफल का नियम, ये क्या है? घटते प्रतिफल का नियम, law of diminishing margin, diminishing production, घटते प्रतिफल का, घटते प्रतिफल का नियम। मैं टेबल और ग्राफ जनरली रेडीमेड आपके सामने नहीं लाता हूँ, मैं बनाने में विश्वास रखता हूँ ताकि आप भी उसको बनाना और ड्रॉ करना सीखें। ठीक है, तो इस अवस्था को घटते प्रतिफल का नियम कहा जाता है। तीसरी अवस्था क्या है? इस अवस्था में परिवर्तनशील साधनों की अतिरिक्त इकाइयाँ लगाने से कुल उत्पादन घटता जाता है क्योंकि सीमांत उत्पादन ऋणात्मक होता है। अब यहाँ देख लीजिए, सीमांत उत्पादन यहाँ पर माइनस में चला गया और कुल उत्पादन पहले से घटने लग गया। इसको हम तीसरी अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में औसत उत्पादन घटता जाता है परंतु वह धनात्मक रहता है। इसे सीमांत प्रेरणात्मक प्रतिफल की अवस्था भी कहते हैं। ठीक बात है, तो यहाँ पर सीमांत उत्पादन तो हो जाता है ऋणात्मक और कुल उत्पादन घटने लगता है। लेकिन आपको इस चीज को ग्राफ के थ्रू दिखाना पड़ेगा और वो मैं दिखाता हूँ कि आपको कैसे दो ग्राफ बना के इसको समझाना है। देखिए, अच्छा एक चीज आप समझ लीजिए, अगर मैं आपको एक ग्राफ में बताऊँ कि जो ये अवस्थाएँ बन रही हैं इन अवस्थाओं से कैसा ग्राफ बनेगा टोटल टीपी और एमपी का, तो पहले आप ग्राफ देख लीजिए, फिर उन ग्राफ को अलग अलग करके समझाएँगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा, अगर इस टेबल को आप खींचना चाहें तो कुल उत्पादन जो है, <clears throat> कुल उत्पादन आपका यहाँ से स्टार्ट होके ऐसे जाके ऐसे जाएगा और सीमांत उत्पादन पहले बढ़ेगा और फिर यहाँ से जीरो होके ऐसे आएगा, कुछ ऐसा बनेगा टीपी और एमपी का ग्राफ। ये हो जाएगा टोटल प्रोडक्शन, ये हो जाएगा मार्जिनल प्रोडक्शन, ऐसा बनेगा। लेकिन जब आपको तीनों अवस्थाएं दिखानी है तो आप कैसे दिखाएंगे और आ, sadhan ke pratifal ka niyam आप कैसे समझाएंगे, इसको देख लीजिए। तो यहां पर हम क्या करेंगे, एक ऊपर, so this is x, this is y, this is x, this is y, ठीक बात, ये एक आपको चीज दिखाई पड़ रही है। अब होता क्या है, ये आपका कुल उत्पादन है मान लीजिए, ठीक, ये आपका कुल उत्पादन है और ये आपका सीमांत उत्पादन, ऐसे ये आपका mp हो गया, ये आपका टीपी हो गया। अब देखिए आपको तीन कंडीशंस यहां पर दिखाई देंगी। पहली कंडीशन ये, जहां तक ये तेजी से बढ़ रहा है, ठीक, ये पहली कंडीशन है। कैसे मैं दिखाता हूं, ये आपकी है दूसरी कंडीशन और ये आपकी है, ये देखिए, तो ये मैक्सिमम यहां तक है, ये है दूसरी कंडीशन, और जहां से ये गिरना प्रारंभ हुई है ये है तीसरी कंडीशन, ठीक है। सो इसको एक, एक बार मैं और थोड़ा बेहतर अगर आप बनाना चाहें, मैं आपके सामने प्लॉट करना इसलिए सिखा रहा हूं ताकि आप बेहतर तरीके से इसको समझ पाएं, ठीक है। ये यहां से गिर रही है और ये जो ऋणात्मक आ गई है थर्ड स्टेज है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, है होता क्या है, जहां तक जहां तक ये कुल उत्पादन बढ़ रहा है और सीमांत उत्पादन भी बढ़ रहा है, देखिए ये कंडीशन, ये कुल उत्पादन भी बढ़ रहा है और साथ साथ में सीमांत उत्पादन भी बढ़ रहा है, वो होती है आपकी पहली स्टेज, ठीक है, प्रथम अवस्था। सो ये है आपका फर्स्ट स्टेज। यहां पर सीमांत उत्पादन बढ़ रहा है, कुल उत्पादन तेजी से बढ़ रहा है। अब यहां से कुल उत्पादन धीरे धीरे, देखो ऐसे नहीं जा रहा, धीरे धीरे थोड़ा बढ़ रहा है और यहां पर आकर वो क्या है, मैक्सिमम है और सीमांत उत्पादन जीरो है। यह है सेकेंड स्टेज, दूसरी अवस्था।
सेकेंड स्टेज। और ये क्या है, कुल उत्पादन गिरने लगा, सीमांत उत्पादन ऋणात्मक में चला गया, ये है थर्ड स्टेज। ठीक है, इसको और आप अच्छे से ग्राफ को चाहे तो और दिखा सकते हैं, जितना बेहतर आप बना सकें, जितना ये इस, इस लाइन में इसकी सीधाई मिल सके उतना बेहतर है। तो पहला स्टेज जहां पर कुल उपयोगिता बढ़ रही है, सीमांत उपयोगिता भी बढ़ रही है। दूसरा स्टेज जहां पर कुल उपयोगिता धीरे धीरे बढ़ेगी, घटती हुई दर से, सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाएगी। जब वो अधिकतम हो जाएगी तो ये शून्य हो जाएगी, और फिर जब ये गिरने लगेगी तो ये ऋणात्मक हो जाएगी। ये तीन स्टेज होते हैं। और जो ये दूसरा स्टेज होता है जहां पर अभी उत्पादक अपना प्रोडक्शन जारी रख सकता है और वो अधिकतम प्रोडक्शन तक पहुंच सकता है, उसको बोलते हैं सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ अवस्था। ठीक है, तो एक उत्पादक को जब निर्णय लेना होता है तो वो दूसरी अवस्था तक का उत्पादन करता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के अनुसार सर्वश्रेष्ठ उत्पादक के लिए अवस्था कौन सी होगी, तो दूसरी अवस्था होगी। पहली अवस्था जहां पर ये दोनों बढ़ रहे हैं, दूसरी अवस्था जहां ये ये घटते हुए दर से बढ़ेगी और ये घटती जाएगी, और ये तीसरी अवस्था जब ये गिरेगी और ये ऋणात्मक होगी, उसमें जो दूसरी अवस्था होती है वो सर्वश्रेष्ठ अवस्था के रूप में मानी जाती है। और जो तीसरी अवस्था होती है उसे सीमांत प्रेरणात्मक प्रतिफल की अवस्था या ऋणात्मक अवस्था बोलते हैं, यानी कि निगेटिव जिसको बोलते हैं। वहां पर सीमांत उत्पादन क्या हो जाती है, ऋणात्मक या निगेटिव हो जाती है। ठीक बात है। अब श्रेष्ठ अवस्था जिसकी मैं बात कर रहा था, श्रेष्ठ अवस्था क्या है, एक उत्पादक अधिकतम लाभ कमाने की दृष्टि से सतत क्रियाशील रहता है। द्वितीय अवस्था में, सॉरी, इस स्थिति को वह प्राप्त करता है क्योंकि इसमें उत्पादन की मात्रा अधिकतम होती है, और दूसरी अवस्था को हम क्या मानते हैं, श्रेष्ठ अवस्था के रूप में मानते हैं। यह एक इंपॉर्टेंट बात है। तीसरी अवस्था क्या है, इस अवस्था में परिवर्तनशील साधनों की अतिरिक्त इकाइयां लगाने से कुल उत्पादन घटता है क्योंकि सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाता है। मैंने अभी आपको बताया सीमांत उत्पादन ऋणात्मक थर्ड स्टेज में। इस अवस्था में औसत उत्पादन भी घटता है और वो धनात्मक बना रहता है। एवरेज प्रोडक्शन हमेशा, एवरेज प्रोडक्शन कैसे निकलता है, मैंने आपको बताया भी। एवरेज प्रोडक्शन निकलने का मतलब जब आप कुल उत्पादन को डिवाइड करते हैं क्वांटिटी से तो वहां पे औसत उत्पादन या एवरेज प्रोडक्शन निकल जाता है। तो तीसरे को सीमांत प्रेरणात्मक प्रतिफल की अवस्था कहते हैं, इसको देखा था हमने, श्रेष्ठ अवस्था भी देख ली। अब देखिए यहां पर क्या है, यहां पर अब आपको एक ऐसा टेबल दिखाया जा रहा है जहां पर तीनों अवस्थाएं बताई गई हैं। ये जैसे भूमि स्थिर रखा हमने, श्रमिकों की संख्या बढ़ाई, अब देखिए कुल उत्पादन दो पांच नौ इस तरह बढ़ता जा रहा है। तो जब दो पांच नौ बढ़ता जाएगा तो जो उत, सीमांत उत्पादन है पहले दो का दो हो जाएगा, पांच से तीन हो जाएगा, नौ से चार, मतलब कि पांच से नौ होने पर, दो से पांच होने पर तीन का गैप, पांच से नौ होने पर चार की गैप। तो ये पहला स्टेज है जहां पर सीमांत उत्पादन क्या हो रहा है, तेजी से बढ़ रहा है। सीमांत उत्पादन क्या हो रहा है, तेजी से बढ़ रहा है। अच्छा, जैसे मैंने यहां एक टेबल लिया था तो आप ये अवॉइड करिएगा। जैसे मान लीजिए ये मैंने टेबल ले लिया था तो ये मैंने पहले ही दस ले लिया है, तो यहां दस आ जाएगा, तो आप कह सकते हैं सर ये तो दस से तीन हो गया। तो अगर आप इसको आप दस के बदले बल्कि एक कर लीजिए, ठीक है, एक एक, ठीक। तो पहले एक था तो एक रहा, लेकिन एक से तेरह हुआ तो आप कह सकते हैं कि ये तेरह का गैप आ जाएगा। तेरह से अठारह हुआ तो फिर ये तो यहां पर आपको क्या करना है, ऐसा अंक लेना है जो अंक शुरू में ही छोटा हो, समझ रहे हैं। तो आ, आप यहां पे अगर शुरू में ही छोटा अंक नहीं लेंगे तो पहला एमपी ही बड़ा आ जाएगा। तो उस हिसाब से ही अगर देखें तो थोड़ा सा गड़बड़ था। तो आप बल्कि यहां से अगर इसको ले लें, ऐसे ले लें, अब देखिए सही है। पहला यूनिट तेरह था, तीन हुआ, दूसरा यूनिट अट्ठारह था, छह हुआ, तीसरा छब्बीस, अट्ठारह से छब्बीस हुआ तो आठ हुआ। अब ये ग्राफ बल्कि सही है, क्योंकि अगर मैं टीपी पहले पे अगर आप दस ले लेंगे तो इसको भी दस लेना पड़ेगा, तो दस से तीन आएगा तो ये गड़बड़ हो जाएगा। तो ये ऐसे आप लेके चल सकते हैं। जैसे इस टेबल ग्राफ में देखिए, शुरू में इसने कुल उत्पादन दो लिया है तो सीमांत उत्पादन भी दो है, दो से पांच हुआ तो तीन का गैप, पांच से नौ हुआ तो चार का गैप। तो पहली अवस्था में क्या हो रहा है, सीमांत उत्पादन बढ़ रहा है, ये पहली अवस्था है। अच्छा दूसरी अवस्था देखिए उसी टेबल में, ये बारह चौदह पंद्रह, अब तीन दो एक, सीमांत उत्पादन यहाँ पे घटने लगा। भाई बारह से बारह से चौदह में दो का गैप, चौदह से पंद्रह में केवल एक का गैप, तो ये द्वितीय अवस्था या सेकेंड स्टेज है। और थर्ड स्टेज क्या हो गया, ये माइनस ऋणात्मक वाला आ गया, जहां पर ये पंद्रह से चौदह हो गया है, माइनस वन में चला गया है। तो सर्वश्रेष्ठ अवस्था कौन सी है, ये द्वितीय अवस्था क्या है, सर्वश्रेष्ठ अवस्था। क्यों है जल्दी बताइए, क्योंकि यहां पर वो अधिकतम उत्पादन क्या है, पा ले रहा है, मैक्सिमम प्रोडक्शन उसको मिल जा रहा है, इसलिए सेकंड स्टेज को सर्वश्रेष्ठ स्टेज हम मान के चलते हैं। अब देख लीजिए, श्रम की पहली दो इकाई का प्रयोग करने से सीमांत उत्पादन बढ़ रहा है, उसी का एक्सप्लेनेशन है। प्रबंध अवस्था में कुल उत्पादन परिवर्तनशील साधन में की गई आनुपातिक वृद्धि की तुलना में अधिक अनुपात में बढ़ रहा है, यानी जितना परिवर्तनशील साधन बढ़ाया जा रहा है उससे ज्यादा अनुपात में उत्पादन बढ़ रहा है। श्रम की तीसरी इकाई से छठी इकाई के प्रयोग तक सीमांत उत्पादन घट रहा है, सेकेंड स्टेज जहां पर मार्जिनल प्रोडक्शन घटता है। नियम की दूसरी अवस्था में परिवर्तनशील साधनों की मात्रा में जिस अनुपात में वृद्धि की जाती है उसके अनु, उसके तुलना में कुल अनुपात कम अनुपात में बढ़ता है। मतलब जितना परिवर्तनशील लागत लगाएंगे उससे कम ही उत्पादन होगा, ये सेकंड अवस्था में रहता है, ठीक है। अर्थात सीमांत उत्पादन हमेशा घटता जाता है, हमने देख ही लिया है। और श्रम की सातवीं इकाई का उत्पादन में प्रयोग करना उचित नहीं है क्योंकि इसका सीमांत उत्पादन शून्य है। सेवेंथ पॉइंट पर आकर मार्जिनल प्रोडक्शन जीरो हो गया है, ठीक है, वहां पर कुल उत्पादन अधिकतम है। कुल उत्पादन में श्रम की सातवीं इकाई का कोई योगदान नहीं है और यहां पर कुल उत्पादन मैक्सिमम दिखाई पड़ रहा है। अब यहां से उसको रोक देना चाहिए उत्पादन, ठीक है। श्रम की आठवीं इकाई का प्रयोग करने से सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो गया है और कुल उत्पादन घटने लगा है। तो ये सारी चीजें हमने इस टेबल में देख ली हैं। देख लीजिए, ये तीसरी इकाई तक सीमांत उत्पादन बढ़ रहा है, इसलिए प्रथम अवस्था सबसे अच्छी अवस्था है। चौथी से छठी तक सीमांत उत्पादन घट रही है, इसलिए द्वितीय अवस्था है और यहां उत्पादन आ, की एक तरह से सर्वश्रेष्ठ अवस्था है। यहां सातवीं इकाई पर सीमांत उत्पादन जीरो है, यहां पर भी, यहां पर कुल उत्पादन अधिकतम है, इससे अधिक अब कुल उत्पादन नहीं हो सकता। और तीसरी इकाई आठवीं इकाई को यूज करने में जब तृतीय अवस्था आती है तो ये तो ऋणात्मक अवस्था आ गई, इसमें तो उत्पादक को क्या है, घाटा होगा, यहां तो कतई उत्पादन उसको नहीं करना चाहिए। तो ये चीज हम देख रहे थे।
प्रथम अवस्था को बढ़ते प्रतिफल की अवस्था कहते हैं, द्वितीय अवस्था को घटते प्रतिफल की अवस्था कहते हैं और तृतीय अवस्था को ऋणात्मक सीमांत उत्पादन कहते हैं। तो अगर आप यहां पे एक बार फिर इसको दिखाना चाहें तो ये आपका कुछ इस तरह से ग्राफ बनता है, ठीक। ये बढ़ेगा, फिर ये जीरो होकर निगेटिव आएगा। तो यहां से यहां तक ये पहली अवस्था, ये मैक्सिमम है और ये जीरो है, ये सेकंड अवस्था और ये आपकी तीसरी अवस्था बनती है। फर्स्ट स्टेज, सेकंड, ठीक, और ये थर्ड, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो इसको पहले वाले को बोलते हैं बढ़ते प्रतिफल का नियम, दूसरे को घटते प्रतिफल का नियम और तीसरे को ऋणात्मक सीमांत प्रतिफल की अवस्था। यह एक छोटा सा टेबल में समराइज कर सकते हैं आप। प्रथम अवस्था क्या है? सीमांत उत्पादन में वृद्धि होगी। क्या होगा? मार्जिनल प्रोडक्शन बढ़ेगा। इसमें क्या होगा? सीमांत उत्पादन में कमी आएगी और इसमें सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाएगा। मेन चीज सीमांत उत्पादन है, ध्यान रखिएगा। यहां क्या है? कुल उत्पाद में बढ़ती हुई दर से वृद्धि होगी। जब पहली अवस्था रहेगी कुल उत्पाद बहुत ज्यादा गैप से बढ़ेगा, तभी तो सीमांत उत्पादन बढ़ेगा। भाई कुल उत्पाद का गैप ही तो सीमांत उत्पादन है। यहां कुल उत्पाद बढ़ेगा लेकिन घटती हुई दर से थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा। और यहां तो कुल उत्पाद में ऋणात्मक जब ये हो जाएगा तो कुल उत्पाद में गिरावट आ जाएगी, टोटल प्रोडक्शन यहां गिरने लगेगा। और यही फिर एक टेबल्स के अंदर ये फिर दिखा दिया मैंने, ये देख लीजिए सीमांत उत्पादन यहां बढ़ रहा है प्रथम अवस्था, यहां द्वितीय अवस्था में ये घट रहा है और ये तृतीय अवस्था में ऋणात्मक हो गया है। तो ये पूरी कहानी थी उत्पाद साधनों के प्रतिफल के नियम को लेकर, जिसको law of variable proportions भी कहते हैं। वेरिएबल प्रोपोर्शन इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अल्पकाल में है और यहां केवल परिवर्तनशील साधनों को ही बढ़ाया घटाया जाता है। हर टेबल में आपने देखा भूमि एक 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 बनी हुई है, स्थिर साधनों को चेंज नहीं करते हैं, केवल परिवर्तनशील साधनों को चेंज करके देखा जाता है कि आखिर उत्पादन और विशेषकर सीमांत उत्पादन पर क्या असर है। तो तीन अवस्थाएं हैं, अगर सीमांत उत्पादन बढ़ने लगे तो बढ़ता प्रतिफल, अगर घटने लगे तो घटता प्रतिफल, और सीमांत उत्पादन अगर निगेटिव या ऋणात्मक हो जाए तो ऋणात्मक सीमांत का प्रतिफल का नियम कहते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, कमेंट बॉक्स में बताइएगा समझ में आया कि नहीं, कोई इसमें डाउट हो तो जरूर बता दीजिएगा। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप इसकी वेबसाइट से भी फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, www.magnetbrains.com, जहां पर ये सारे कोर्सेज जो हैं ये आप फ्री ऑफ कॉस्ट वहां से पढ़ सकते हैं। इसका ऐप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं और यूट्यूब से तो आप पढ़ ही रहे हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स के लिए भी लिंक दिए गए हैं, वहां से आप नोट्स मंगा के आसानी से पढ़ाई कर सकते हैं। बुक्स और ई बुक्स के भी लिंक हैं। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए और जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं ट्विटर, टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इनको जरूर फॉलो कर लीजिए ताकि सारे के सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो इसी चैप्टर के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।